चलो बच्चों तो तैयार हो जाओ इस महत्वपूर्ण सेशन के हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं, आपका सब्जेक्ट रहेगा, आपका इंग्लिश रहने वाला है। सेट कौन सा है तो आप सेट देख लीजिए, अपना सेट मिला लीजिए। यहाँ पे सेट ए है और हमारा वार्षिक परीक्षा class 9th का आज हम इंग्लिश का पूरा सोल्यूशन करने वाले हैं। 1 से लेकर आपका कितना है टोटल 18 क्वेश्चन है दोस्तों, तो सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है और अंत तक देखना है, सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन मैं दूंगा। और आपको बता दूं, आपको जो है सबसे पहले क्या करना है, क्योंकि देखिए आपके लिए इतना मेहनत करते हैं हम, आप 100 में से 100 नंबर लेके आओगे, मैं गारंटी आपको देता हूं कि ये सारे क्वेश्चन आप इतनी अच्छे तरीके से करोगे कि आपके बोलोगे बेटा वाह बेटा मौज कर दिया आपने, सर सर आपने तो मौज कर दिया हमारा, तो मौज तो कर दी हम। तो इससे आपका एक फर्ज बनता है कि आप अपने सर को गुरु दक्षिणा में क्या देंगे, एक लाइक और क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर देंगे, क्योंकि मुझे देखिए सब्सक्राइबर्स की बहुत जरूरत है, ठीक है। आपका प-, आप और हमारा परिवार है, तो ये परिवार जितना आगे बढ़ेगा उतना अच्छा क्या होगा, मिठास पैदा होगा और आपको हम क्या है अधिक से अधिक जो है जानकारी पहुंचा सकते हैं और सोल्यूशन आपको दे पाएंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए अभी आप class 9th में हैं, अभी आपको क्लास 10th में जाना है, क्लास 11th और 12th, आपका सफर हमारे साथ अभी 2-3 साल तक और रहेगा। तो मेरे वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए पहला हमारा है प्रश्न क्रमांक 1 का क्वेश्चन आपका लिखा है, तो सब कुछ नहीं करना है आपको। देखिए इतनी प्यारी राइटिंग में आपको मैं इसका सारा सोल्यूशन दे रहा हूं, तो आपको क्या करना है, बस अपने कॉपी को उठाना है और सेम सेम ऐसे ही आपको लिख देना है, तभी आप 100 में से 100 स्कोर कर पाओगे, ठीक है। देखो ऐसे लिखना होता है क्वेश्चन 1 आंसर, ठीक है। तो पहला आपका ये है, सेकंड थर्ड फोर्थ फाइव। तो आपको देखो सारा क्वेश्चन का आपका आंसर डायरेक्टली आपको ऐसे ही लिख देना है, कोई भी आपका जो है एक भी क्वेश्चन एक वर्ड आपका गलत नहीं होने दूंगा, ये मेरा वादा है आपसे, क्योंकि ऑलरेडी मैं सब इन चीजों का बहुत अच्छे से ज्ञाता हूं, ठीक है। मैं ऑलरेडी class 10th का टॉपर्स हूं, 12th का टॉपर्स हूं, आप मेरी मार्कशीट भी देख सकते हैं यदि आपको डाउट हो तो। तो यहाँ पे देखो आपका पहला है ब्यूटीफुल है, इसके बाद सेकंड हमारा हाउसेस एंड स्कूल्स, और थर्ड आपका देखिए garbage should be put only dustbin, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद चौथा देख लीजिए, चौथा का आपका क्या है, पीपल शुड यूज पेपर और jute bags instead of plastic bag, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर क्या है, we need to plant trees because they make our surrounding beautiful and keep us healthy. ये आपका जो है पहला का आपका 5 क्वेश्चन है, इसमें सारे क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए और जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मुझे जो है इस वीडियो के माध्यम से 1000 सब्सक्राइबर की जरूरत है। आप ही मेरा उद्धार कर सकते हो, आप ही मेरे क्या है प्रिय बंधु हैं। तो आप देखिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए और ये आपके लिए दिल है, ठीक है। तो आप ये ले लो और जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, तो सेकंड का आपका आंसर लिखना है, इसमें भी आपके 5 क्वेश्चन है। तो देखो आपका क्वेश्चन पहला आंसर क्या है, आपको टोमेटो सीड्स है, सेकंड आपका बीट, बीट्स है, इसके बाद sea pot compose under the plants ये है, इसके बाद देखिए चौथा आपका है Her father said it is the finest tomato I have ever seen. ठीक है, ये आपका आंसर है, आप स्क्रीनशॉट करते जाइए। और ये आपका पांचवा है, a very large beautiful tomato grow in the plant. ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर 3 पर आपका क्या है, यहाँ पे आपको जो है एनी 10 क्वेश्चन करना है। ठीक है, आपको उसमें 13 क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन आपको आप अपना पेपर मिलाइए, सेट अगर आपका ए है और उसमें से आपका जो है पहला कर देना है, सेकंड का आपका जो रामादान, रामादान है, इसके बाद सेकंड आपका रॉन्ग है, थर्ड आपका ए बैंक यानी किनारा, चौथा आपका है 18 ईयर ओल्ड, पांचवा आपका है 26 जनवरी, और छठवां आपका क्या है दिवाली है, और सातवां आपका 15 अगस्त, और आठवां आपका ए कोबलर, नौवां आपका पोस्टमैन, और दसवां आपका न्यू। और यहाँ पे देखिए मात्र आपको 10 ही करना है, लेकिन मैंने आपके लिए 12 के 12 पूरे कर दिए हैं। ठीक है, अब देखिए इलेवंथ हमारा क्या है डॉग है, और आपका 12 वाला कौन सा है 14 नवंबर, तो आपको इसमें से कोई भी आपको कर लेना है। ठीक है, आपका जो है चिल्ड्रंस डे कब मनाया जाता है तो आप जानते हैं 14 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली आपको अपने कॉपी लेना है, उठाना है और सारे क्वेश्चन ऐसे ही छाप देना है। मैं गारंटी देता हूं कि कोई आपका क्वेश्चन गलत नहीं कर सकता है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर 4 पर चलते हैं। यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर 4 में आपका do as directed है, यानी आपको निर्देश के अनुसार बदलना है, आपको 5 इसमें करना है। ठीक है, तो ये देखो आपका 5 सारे के सारे आपको आंसर लिखे हैं। Christmas is celebrated on November 25, B buy books and pens from the shop, will start next week, Umar planted jamun seeds, English is a link language in India. ठीक है, ये कनेक्ट करता है इंडिया की सभी भाषाओं को। अब देखो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अब आएगा क्वेश्चन नंबर 5। तो दोस्तों गर्दा गर्दा उड़ा देंगे। आपको क्या करना है, मेरे वीडियो को बिना लाइक करे और सब्सक्राइब करे यहां से बिल्कुल नहीं जाना है और वीडियो को अंत तक आपको देखना है, क्योंकि यदि आपने वीडियो बीच में स्किप किया तो आपके लिए एक बहुत बड़ा घातक सिद्ध होगा। आपको जो है मेरे वीडियो को बिल्कुल जो है स्किप नहीं करना है। देखिए पहला पर क्या है, आपको मैं बता दूं, इसमें से आपको 5 करना है, तो 5 में से आपके दिए गए 7, तो 7 में से आपको पहला कर लेना है, तीसरा कर लेना है, चौथा और छठवां और सातवां। तो पहला आपका एन हो जाएगा, थर्ड आपका इट्स हो जाएगा, चौथा आपका डज हो जाएगा, छठा आपका विल और सातवां आपका मैनी हो जाएगा। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर 6 पर देखिए यहाँ पे लिखा है आपका एक अनसीन पैसेज दिया गया है, उसको पढ़कर आपको आंसर लिखना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको इतनी प्यारी राइटिंग में आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, तो सिंपल सा आपको इसका आंसर ऐसे ही लिख देना है, क्योंकि ऐसे ही लिखने पर जो है आपको 100 में से 100 मिलेंगे। ठीक है, मैंने भी 10th में जो है इंग्लिश में टॉप किया था, मेरे 98 मार्क्स आए थे, तो मैंने ऐसे ही सारे करके लिखा है और हमेशा ऐसे लिखा हूं। इसके अलावा मैं अदर सब्जेक्ट भी आपको बताऊंगा आपको हिंदी कैसे लिखना है। मेरे वीडियो देखिए, यहाँ पे इंग्लिश का वीडियो होगा और उसमें सोशल साइंस का वीडियो होगा, साइंस कैसा होगा, सारे उसमें आपको वीडियो मिल जाएंगे। आपको लिखना कैसे है, क्या आपको पॉइंट्स बनाने हैं, कैसे आपको लिखने चाहिए, क्या क्रम से लिखने चाहिए, सारा उसमें आप वीडियो देखते ही जान जाएंगे। तो यदि आप class 9th के हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाइए, वहां पे सारे वीडियो आपको मौजूद हैं। सोशल साइंस का आपका सेट बाय सेट मिल जाएगा, मैथ का आपका मिल जाएगा, ठीक है, आपका हिंदी का मिल जाएगा, संस्कृत का मिल जाएगा, सारे देख लीजिए। ठीक, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो नहीं भूलिएगा, क्योंकि आपको जो है आगे मैं लगातार सोल्यूशन देता रहूंगा। अब देखो ये आपका पहला का आंसर हो गया, इसके बाद ये बी नंबर का आंसर हो गया, इसके बाद ये हमारा थर्ड का ऑप्शन हो गया और ये हमारा फोर्थ का और ये हमारा फाइव का हो जाएगा, ठीक है। आपको ऐसे ही क्या करना है, पूरे के पूरे आंसर कॉपी पर अपने लिख लेना है, ठीक है। उत्तर पुस्तिका कॉपी पर आपको लिखना है। आप देखिए, आप प्रश्न क्रमांक सात पर देखिए, यहाँ पे आपके क्या है सोइंग, यहाँ पे आपको पहला का आंसर ये लिखना है और सेकंड का ऑप्शन ये लिखना है सोल्जर, और यहाँ पे सब देखिए आपको सीधे उतार लेना है, कोई दिक्कत नहीं, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट आपका होगा। आप अच्छे से इसको क्या करिए, रीड करिए और कर लीजिए। देखो अब क्वेश्चन नंबर एट पे आपका अप्लीकेशन लिखने के लिए बोला है। पहला आपका है लीव फॉर थ्री डेज, आपको तीन दिन का क्या है छुट्टी के लिए बोला है। और सेकंड आपका क्या है, आपको उसमें बोला है टीसी यानी ट्रांसफर सर्टिफिकेट। तो देखिए स्क्रीन पर आपको ये दिख रहा होगा इसका answer, leave for three days का आपका सिकनेस का, ठीक है, आप सिकनेस के लिए ले सकते हैं और आपका एक ट्रांसफर सर्टिफिकेट दोनों का दिख रहा है, कोई इसमें से एक लिख लीजिए। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे देखिए, यहाँ पे आपको लिखना है एक, आपको लेटर लिखना है समर हॉलीडेज प्रोग्राम एंड आपका देखिए ये आपका फॉर्मल होता है, फॉर्मल यानी औपचारिक, ठीक है, और सेकंड हमारा होता है इनफॉर्मल होता है यानी कि अनौपचारिक, जो आपको सगे संबंधियों को दिया जाता है, किनको दिया जाता है, भाई बहन अपने मित्र को। तो आपको इसमें लिखना है, आपको गर्मी की छुट्टियों आपको बुलाना है, अपने एक फ्रेंड को बुलाना है, तो आपको इसका आंसर जो है स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आपको इसको पूरा लिख लेना है, ठीक है। अब चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। देखिए यहाँ पे तो हमारा क्वेश्चन नंबर टेन में आपको एक ऐसे लिखना है, यानी कि आपको निबंध लिखना है। तो निबंध आपका दो है, पहला हमारा कौन सा है, वंडर ऑफ साइंस का लिख लीजिए, आपको तो याद ही हो गया सभी बच्चों को। और एक कौन सा याद होगा आपको, ए ग्रेट लीडर, यानी किसी के लिख सकते हैं, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, जिसका आपको आता हो वो लिख लीजिए। आपको स्क्रीन पर आपको वंडर ऑफ साइंस का क्रमशः देखिए यहाँ पे आपको निबंध दिख रहा है, ठीक है, पॉइंट बाई पॉइंट आप लिख लीजिए। तो ये आपको सारे पॉइंट यहाँ पे दिख रहे हैं, सारे पॉइंट आप क्या करिए अपने कॉपी पर आपको लिख लेना है प्रॉपरली, ठीक है। अब चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। देखिए तो यहाँ क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आपका क्या है, आपका क्वेश्चन दिया गया है, एक नोट्स लिखना है और समरी लिखना है, ठीक है। तो ये भी आपको जो है स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, इसे क्या करिए आप सारे नोट्स और समरी इसको आंसर अपने कॉपी पर लिख लीजिए। अब चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो दोस्तों आपके लिए हम जी जान से यहाँ पे लगे हुए हैं, सारे क्वेश्चन का आंसर आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। यहाँ पे देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का है, इसके लिए आपको एक ही गुरु दक्षिणा आपको देनी है। क्या देनी है आप जानते हैं, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और क्या करना है, लाइक कर देना है। तो सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिए। अब चलिए इसका आंसर देख लीजिए। पहला आपका क्या है, यहाँ पे आपको पांच क्वेश्चन करने हैं। तो बी राइट्स आ लेटर, आपको क्या लिखना है, हिंदी का अनुवाद करना है आपको इंग्लिश में, ठीक है, यानी कि हम पत्र लिखते हैं, इसका क्या हो जाएगा, B writes a letter. Meena draws a picture, Meena क्या बनाती है, चित्र बनाती है। और थर्ड आपका लिखा है वर्षा हो रही है, इट इज रेनिंग, और आज छुट्टी है, तो इसका आपका क्या हो जाएगा, टुडे इज ए हॉलीडे। पांचवा आपका क्या है, यहाँ पे आपका लिखा है यू आर माई ब्रदर, तुम मेरे भाई हो, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन के आपके आंसर यहाँ पे लिखे हुए हैं, आपको ऐसा ही अपने कॉपी पर लिख लेना है। आप चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो यहाँ पे आपको देखिए, आपको जो है इसमें क्या करना है, ये सारे क्वेश्चन आंसर लिख देने हैं। पहला हमारा देखिए ये हमारा पहला है और यहाँ पे सेकंड है, हमने चौथा ऊपर लिख दिया था गलती से, तो यहाँ आपको पहले लिखना है, फिर सेकंड लिखना है, क्रम से आपको लिखना है। और यहाँ पे आपका थर्ड है और इसके बाद ये फोर्थ है, ठीक है।
अब चलो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर कर लीजिए। पहला हमारा है भारत रत्न, सेकंड आपका म्यूजिक और तीसरा हमारा सैडनेस। यहाँ पे बिस्मिल्लाह के बारे में दिया गया है और चौथे क्वेश्चन का हमारा ये है। आप इसका आंसर क्या करिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिए और अपने कॉपी पर लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। यहाँ पे आपको जो है एनी फोर क्वेश्चन करने हैं, तो ये आपके चार क्वेश्चन के आंसर है। पहला आपका यहां से है, तो यहां से आप देखिए पूरा इसका स्क्रीनशॉट करिए और यहां तक आपको लिख देना है। तो I hope ये आपको सेशन बहुत पसंद आ रहा होगा। यदि आपको पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। जितने बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चों को जो है सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हमें आपकी बहुत जरूरत है। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। मेरे प्यारे रसगुल्लो, मेरे फूल पत्ती वाली क्लास है, देखिए इसमें आपको सारा सोल्यूशन दिया जा रहा है। आगे भी आपको जो भी सेट होगा बताइएगा, आपको सारा सोल्यूशन देंगे। और यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर है, देख लीजिए, पहला है, दूसरा है और तीसरा। इसमें तीन आंसर आपको लिखने हैं, तो ये आप लिख लीजिए पोएम का। ठीक है, ये आपका I hope हो गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पे आपका 17 का क्वेश्चन है, देखिए 17 में भी आपके तीन क्वेश्चन आपको लिखने हैं, इसके आंसर करने हैं। तो ये आपका आंसर लिखा हुआ है, एकदम बेहतरीन राइटिंग से इसको करना है और गर्दा गर्दा मचा देना है। आपको 100 में से 100 लेकर आना है और धुआं धुआं कर देना है। ठीक है, आपको जो है कोई अगर कहे कहां से लिखे हैं तो आप बोल सकते हैं सर मैंने Jeet Classes India के चैनल से लिखा है, और वहां पे सबसे अच्छी जो है आपको नोट्स हैंड राइटिंग में आपको प्रोवाइड करा जाती है। मेरे सभी वीडियो देखिए, आपको बेहतरीन तरीके से आपको दिखाया जाता है कि कैसे आपको लिखना है, कैसे आपको कैसे आपको अच्छे से लिखना है, तब आपके नंबर प्राप्त होंगे 100 में से 100। ठीक है, अब देखो हमारा ये लास्ट हमारा है क्वेश्चन नंबर 18, आपको इसमें से पांच क्वेश्चन करने हैं। तो आपका ये पहला हमारा है, देखो ये पहला आपको आंसर लिख लेना है, यहां तक है हमारा। इसके बाद यहाँ पे सेकंड देख लीजिए, सेकंड, ये थर्ड, थर्ड और ये फोर्थ और ये फाइव है ना। आपके पांच क्वेश्चन किसमें आंसर लिखने हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका सभी क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे हो जाता है समाप्त, और हमने मचा दिया है गर्दा गर्दा। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो दिल से यार। देखो क्योंकि आपके लिए मेहनत करते हैं तो आपको इतना तो एक बनता है कि सर के लिए जो है वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत, दुआ में याद रखना।